आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक फोटो देख रहे होंगे यह हमारे देश के पिथम गैर कॉंग्वरेशी पिधान मंतरी थे आप सभी को मालू होगा कि कि 1975 से 77 तर राष्टिय आपातकाल इमर्जेंसी लगाई गई थी इंद्रा गांधी के द्वारा उसके बाद आप देखते हैं कि राष्टिय आपातकाल खतम होने के बाद हमारे देश में चुनाव होते हैं और उसमें आपने देखा होगा कि इंद्रा गांधी अपनी सीठा जा जाती है उसके बाद एक मुरारजी देशाई पिधानमंत्री बनाया जाते हैं लेकिन इनका भी समय जान्दा समय तक नहीं चल पाती है इनकी सरकार क्योंकि आप देखें गटबंतन करके कई पाइटियों ने सरकार बनाई हुई थी तो 1989 में इनकी सरकार गिर जाती है और इन इंद्रा गांधी से के साथ भी इन्होंने काम किया हुआ था अगर हम लोग इनके पूरे नाम की बात करें तो आप देखेंगे इनका पूरा नाम था मुरारजी रन छोड़जी देशाई इनकी आ उपना मुरारजी देशाई की नाम से पिसिध्धी पर आप्त किये हुए थ और इनकी जनम ते थी की बात करें तो 29 फरवरी 1896 को इनका जनम हुआ था यानि कि आप समझेगे कि इनका जनम दिन 4 साल में एक बार मनाये जाता होगा जनम इस्थान की बात करें तो भधेली बंबई प्रेसिडेंसी में इनका जनम हुआ था और धरम हिंदू धरम के थे और जाती ब्रहमर थी देखे वैसे आपको बता दूं यह भारत का दुरभाग गई है कि आज समय में किसी भी व्यक्ति के बारे में बात करते हैं तो उसका धरम जरूर देखा जाता है उसकी जाती जरूर देखी जाती है तो मुझे लगता ही कि ये जाती और धरम देखने की जरूगत नहीं पढ़ने चाहिए उसके करम किस तरह से हैं ये देखना चाहिए लेकिन क्या कर सकते हैं पिता की बात करें तो रन छोड देशाई ये अध्यापक थे और माता की बात करें तो वाजी बेन देशाई इनकी माता का नाम पत्नी की बात करें तो गुजरा बेन देशाई इनका इनकी पत्नी का नाम था और कम ही उमर में इनकी साधी कर दी गई थे और समय आप सभी जानते हैं कि बचपन में ही साधी हो जाती थे कम मुरमर में इनके बेटे की बात करें तो करांती देशाई कांती देशाई इनके बेटे का नाम था और इनकी स्कूली सिक्षा देखेंगे तो सौराष्ट कुंडला स्कूल, सावर कुंडला बंबई से इनकी सुरुआती सिक्षा होती है वाई आउ वाई हाई स्कूल वलसाड मुंबई से भी इस सिक्षा प्राप्त करते हैं विस विद्ध्यालाई की बात करें तो बिलसन कॉलेज मुंबई से अपनी आंगे की सिक्षा लेते हैं और इसना तक करते हैं इनकी सेक्षडे क्या थी? इसना तक थी यानि कि उस समय के आप देखे जितने भी नेता थे जो भी हमारे राष्टी सुतंता सेना नहीं रहे हैं वो सभी पड़े लिखे थे और आप समझे कि समझदार थे आज के नेताओं को आप देखे आप पांच भी फैल हैं तब भी आप लोग विधायक बन जाते हैं आप लोग सबा सदस बन जाते हैं और आप चाहें तो पिधान मंत्री भी बन जाएंगे राजनेतिक आप ब्यवसाई की बात करें तो भारती ये सो तंता सेना मी भी रहे हैं और राजनिता भी रहें राजनितिक दल की अगर बात करें किस दल से जुड़े रहें तो ये सबसे पहले भारती राष्टी कोंग्रेस पाइटी से 1934 सें 1939 तक जुड़े रहते हैं लेकिन आप सभी जानते ही कि 1959 में कोंग्रेस का बिक्तन हो जाता है कॉंगरिस से अलग हो जाते हैं कुछ लोग और कॉंगरिस वो पाइटी बनाते हैं और इसमें से यह जुरते हैं मुराजी देशाई वो 1989-1997 तक इसमें बने रहते हैं, और फिर 1987-1988 तक जंता पाइटी में रहते हैं, फिर आप देखेंगे 1988-1995 तक इस जंता दल में सामिल हो आप सबी को मंदू है कि hintMac 91 में भारत रतन पुरोस्कार से भी संमानित किया गया था और 19 मई 1990 को उन्हें पाकिस्तान सरकार द्वारा भारत की पिधानमंत्री कें जरूम मैं निसान एप्सान-पुरोस्कार से भी सब्मानित किया गया था आपका जो वड़ोसी है ना पाकिस्तान इसी की बात करें देखिए इसकी बात करें इसने भी इन्हें पुरुषकार दिया हुआ था और आपको बता दूँ जब ये ग्रिजेशन करते हैं इसना तक करते हैं उसके बाद देशाई जी सिविल पर इच्छा उतकीन कर लेते हैं और 1918 में आप देखें कि सिविल सर्विस शुरू कर देते हैं और 12 वरसों तक ये डिप्टी कलेक्टर की पत्फर रहते हैं और उसके बाद आप देखें कि मुरार जी ने 1930 में बेटे सरकार की नौकरी छोड़ दी और सुतंता संगराम की सिवाही बन जाते हैं और फिर आप देखें कि 1931 में ये अखेल भालती हैं कॉंग्रेस समिती की सदस बनते हैं 1946 में राज बिधान सभा की चुनाओ के बाद वह मुंबई में गरह एवं राज मंतरी बनते हैं कब 1946 में ये आप देखेंगे अंग्रेजों की समय की बात हो रही है इस समय तक आप देखते हैं कि अंग्रेजों के दीन थे हम लोग अमारे उपर अंग्रेजियों का सासंता लेकिन आप सभी जानते होंगे कि 1947 में हमें आजादी मिल जाती है उसके बाद आप देखेंगे 1952 में वह मोंबई के मुख मंतरी बनते हैं और 14 नवंबर 1956 को वह बाडिज्य और उद्योग मंतरी के रूम में केंद्री मंतरी मंदल में स पिरभावी मंतरी के रूम में सामिल होते हैं 1971 में उन्हें संसर सदस के रूम में चुना जाता है यानी कि लोगसभा आप दीखें आप सभी जानते हैं लोगसभा का चुनाव लगना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए अगर राजसावा का आपको चुनाव लगना है सदस का तो आपकी उम्र 30 साल होनी चाहिए और आपको याद रखना चाहिए कि राजसावा सदस्तों का चुनाव आपकी एमेले करते हैं विधायक करते हैं और व पिदाएगी का चुनाओ दोना है तो 25 सालों मुरहोनी चाहिए। फिर आप देखेंगे कि 24 मार्च 1977 को उन्होंने भारत की पिदानवंतिरी कुरू में सपत ली। और 1989 में चरण सींग जनता जनता जो फायटी थी गटवंदन के लिए अपना समर्थन वापस ले लिया। मुरा गान्धी दुबारा पिदान मंत्री आंति हैं। और भारी वहोस से चुनाओ जीतती हैं क्योंकि वह अपनी गल्ती सोईकार ती हैं मापी माँझती हैं जनता से। और आपके देश की जनता हमारे देश की जनता है बहुत सीरिज आदी है वो किसी को भी माप कर देती है। फि नहाराष्ट के तत्कालीन मुखमंतिरी सरत पवार ने उनकी मित्यू तक उन्हें मुंबई में इस्थाई सरकारी आवास पिदान किया था और सेवा निवित्ती के बाद वह मुंबई में रहते थे और 10 अपरेल 1995 को उनकी डैथ हो गई थी मौत हो गई थी और उन्हें अंतिम परसों में उस पीडी के सुतंता सैनानी के रूम में समानित भी किया गया था तो यही कहानी है आपके पहले के गैर कॉंग्रिसी पिदान मंत्री की वैसे हम लोग इसी रिच चलाते रहेंगे सभी पिदान मंत्री के वारे में बात करते रहेंगे अगर और आप लोगों की द